Nifty 20000 के आसपास जा सकता है नवंबर 2024 में। ऐसी प्रिडिक्शन, ये नए टारगेट्स अब गोल्डमैन सैक्स ने यहाँ पर दिए हैं और उनके हिसाब से कि अब यहाँ से अगर आप देखते हैं लगभग 17,500 के आसपास Nifty चल रहा है, लगभग 15% की अपसाइड यहाँ पर Nifty 50 इंडेक्स में देखने वाले हैं अगर आप अगले एक साल की बात करते हैं तो। गोल्डमैन सैक्स की एक रिपोर्ट यहाँ पर रिसेंटली आई है जिसमें उन्होंने ये चीज़ अनाउंस की है और इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं वो लोग ये मान रहे हैं कि यहाँ पर जो इंडिया की वैल्यूएशन है ये अभी भी सस्ती नहीं हुई है, लेकिन रीजनेबल काफ़ी हो चुकी है। अब अपने जो ओवरऑल जो ऑल टाइम हाई है उससे काफ़ी ज़्यादा अच्छी वैल्यूएशंस पे इंडिया आ चुका है और आने वाले एक साल में जो इंडिया में जितनी भी कंपनीज हैं उनकी जो अर्निंग ग्रोथ है उसकी वजह से आने वाले एक साल में एक अच्छी ग्रोथ इंडिया की जो Nifty 50 इंडेक्स है उसमें दिखाने वाली है। अब इनके हिसाब से जो सबसे ज़्यादा अच्छा यहाँ पर सेक्टर रहने वाला है वो फाइनेंशियल सेक्टर ये मान रहे हैं। बैंकिंग सेक्टर में इनको लगता है कि अच्छी खासी ग्रोथ यहाँ पर आ सकती है। इसके अलावा भी एक दो सेक्टर्स यहाँ पर इन्होंने मेंशन किए हैं जो इनके हिसाब से एक अच्छी ग्रोथ यहाँ पर दिखा सकता है। इसके अलावा दोस्तों अभी रिसेंटली मॉर्गन स्टैनली की भी एक रिपोर्ट ऐसी ही निकल कर आई थी जहां पर उन्होंने भी इंडिया के लिए कोई Nifty 50 के लिए कोई स्पेसिफिक टारगेट्स यहां पर नहीं दिए थे, लेकिन ये ज़रूर बोला था कि इंडिया अच्छा कर सकती है। इंडिया की जो रेटिंग्स थी उसको उन्होंने अपग्रेड किया था, तो वहां से भी यही पॉजिटिव चीज़ निकल कर आई थी और उन्होंने भी जिस सेक्टर पे सबसे ज़्यादा फोकस किया था, सबसे ज़्यादा ओवरवेट हुए थे, वो भी फाइनेंशियल सेक्टर ही यहाँ पर था। तो उनके हिसाब से भी फाइनेंशियल सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जो आने वाले एक साल में अच्छा कर सकते हैं। तो अलग-अलग जो रेटिंग एजेंसीज हैं वो इस वक्त जो फाइनेंशियल सेक्टर है उन पे फोकस कर रहे हैं। और दोस्तों देखिए, मैं एक ही चीज़ आपको यहाँ पर बोल रहा हूँ कि ये जो मार्केट है 2023 की मार्केट, 2022 की जो मार्केट थी, ये इन्वेस्टर्स को अच्छे मौके दे रहे हैं डिप्स पर बाय करने के लिए। जैसे हमने बार-बार बात की थी जब मार्केट 16,800 के आसपास गई थी कि एक अच्छी अपॉर्चुनिटी थी वहां पर 20-25% पैसा लगाने की। तो जैसे जैसे मार्केट में डिप आता है, जब भी मार्केट में डिप आता है, थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करते हुए आप चलिए, देखिए अच्छे आने वाले टाइम में आपको अच्छे रिटर्न्स मिलने ही वाली है। अब एक काफ़ी सवाल ये रहता है कि किस स्टॉक में किस वक्त इन्वेस्ट करें, क्या ये वक्त अच्छा है किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए। तो उसके लिए मैंने पहले भी आपको एक AI based tool बताया था जिसमें आप अपना सवाल डाल सकते हैं किसी भी स्टॉक से रिलेटेड और वो आपको बता देगा कि क्या आपको इस स्टॉक में इस वक्त इन्वेस्ट करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए या सेल करना चाहिए। तो एक बार ही चलते हैं स्क्रीन पे, मैं आपको दिखा देता हूं कैसे ये टूल वर्क करता है और कैसे आप अपने सवाल, अपने जो क्वेश्चन किसी भी स्टॉक से रिलेटेड है वो इस टूल से पूछ सकते हैं। एल्गोनॉट एडवाइजरी का ये एक टूल यहाँ पर ओपन किया है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट टूल है। यहाँ पर जाकर आपको सिर्फ जो भी आप जिस भी स्टॉक के बारे में सर्च करना चाहते हैं उसके टिकर का इस्तेमाल करके आप अपने सवाल यहाँ पर पूछ सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर लिखते हैं, इस टूल से पूछते हैं should I buy H D F C bank. तो यहाँ पर अगर हम यहाँ पर इससे ये सवाल पूछते हैं तो ये थर्टी टू फिफ्टी सेकेंड्स में आपके जो भी सवाल है उसका आंसर आपको दे देगा और आपको बता देगा कि इस वक्त टेक्निकली कैसे यहाँ पर इस शेयर के रिस्क रिवॉर्ड समझ आ रहा है। जैसे यहाँ पर लिखा आ रहा है कि जो स्टॉक है वो सही डायरेक्शन में मूव हो रहा है, मूविंग एवरेजेस भी इसकी अच्छी है, जो 20 दिन की मूविंग एवरेज है वो भी अभी उसके ऊपर स्टॉक चल रहा है, 50 दिन की मूविंग एवरेज के भी ऊपर चल रहा है। तो ओवरऑल एक पॉजिटिविटी स्टॉक में बनी हुई है। तो यहाँ पर आप किसी भी स्टॉक का ऐसे ही टिकर डालकर किसी भी स्टॉक के बारे में रिसर्च करके आप उसकी स्टॉक की डिटेल्स जान सकते हैं और उस स्टॉक में बने रहना है या उससे निकलना है, ये सारे सवाल आप इससे पूछ सकते हैं। तो AI based है ये पूरा टूल, तो आपको हेल्प करता है ये टूल किसी भी स्टॉक में करेंटली क्या करना चाहिए, कैसी इसमें डिटेल्स चल रही है, वो सब जानने में। लेकिन एक चीज याद रखिए, पर डे आप पांच से ज्यादा सवाल नहीं पूछ सकते, तो पांच सवाल आप यहां पर पूछ सकते हैं। अब कोई और एग्जांपल हम यहां पर देख लेते हैं। तो यहां पर जैसे ही हम लिखेंगे should I buy HDFC Life, तो ये शेयर बता देगा कि अभी इस शेयर में क्या चल रहा है, कि एनालिसिस कैसा चल रहा है, मूविंग एवरेजेस कैसे हैं, 20 दिन के मूविंग एवरेज कैसे हैं, होल्ड करना चाहिए, बाय करना चाहिए, तो वो सारी डिटेल्स यहाँ पर किसी भी स्टॉक में जिसमें आप सर्च करते हैं आ जाती है। तो एक अच्छा टूल है, अगर आप किसी शेयर में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं तो एक बार इस टूल का इस्तेमाल करके आप एक पॉइंट ऑफ व्यू जान सकते हैं। प्योरली AI based है, वो काफी अच्छी बात है। और इससे इंपॉर्टेंट बात क्या है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और ये जो फर्म है एल्गोनॉट एडवाइजरी, ये भी एक रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी फर्म है, तो उसके एंगल से भी आपको एक अच्छा बेनिफिट मिल जाता है। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका दे दिया है टूल का, आप जाकर यूज कर सकते हैं। और दोस्तों देखिए, जहां तक बात यहां पर रही कि क्या हम अब ओवरऑल सारा पैसा Nifty में इन्वेस्ट कर दें, सिंस गोल्डमैन सैक्स ने बोला है कि 20,000 तक जा सकती है, तो मैं आपको एक चीज याद दिला देता हूं कि गोल्डमैन सैक्स ने आज से एक साल पहले या कुछ टाइम पहले तक यह भी बोला था कि मार्च 2023 में Nifty 19,000 को पार कर लेगी, जो कि नहीं हुआ है। इससे पहले इन्होंने ये भी बोला था कि दिसंबर 2023 तक जो Nifty है वो 20,500 के आसपास आ जाएगी, जिसको टारगेट को अब इन्होंने बदल दिया है। इससे पहले इन्होंने दिसंबर 2022 में भी बोला था कि Nifty 19,000 के आसपास आ जाएगी। तो ये टारगेट रेगुलरली बदलते रहते हैं, हर 2-3 महीने में बदलते रहते हैं। आने वाले टाइम में भी ये टारगेट्स बदलते रहेंगे। बहुत सारी रेटिंग एजेंसीज थी जिन्होंने पिछली दिवाली पे यह बोला था कि जो दिवाली 2022 है तब तक Nifty 20,000 पे आ जाएगी। तो देखिए Nifty 20,000 पे तो आएगी ही, चाहे अभी आए चाहे एक साल बाद आए। तो इससे अच्छा क्या है, हर एक साल बाद ये बोलते रहो कि Nifty 20,000 आ जाएगी, Nifty 19,000 आ जाएगी, क्योंकि एक टाइम तो ऐसा आएगा ही कि Nifty 19,000, 20,000, इवन 25,000 तक भी Nifty जाएगी। तो ये जो एजेंसीज हैं इनकी रेटिंग के हिसाब से सोचकर आपको इन्वेस्ट नहीं करना है, ये चीज़ आप अपने माइंड में क्लियर रखिए। जैसे जैसे जब जब डिप मिलता है, अच्छी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज में डिप मिलता है तो उनमें इन्वेस्ट करते चलिए, क्योंकि हर 2-3 महीने में कोई नई रेटिंग एजेंसी कोई नया टारगेट लेकर आती है। और पिछले 2 साल से 20,000 Nifty का टारगेट पिछले 2 साल से हम सुन रहे हैं, 19,000 का टारगेट बहुत टाइम से हम सुन रहे हैं। तो इन टारगेट्स के पे मत जाकर अपने स्पेसिफिक जो अपने गोल्स हैं उनकी तरफ समझकर रेगुलरली इन्वेस्ट करिए। हर मार्केट कंडीशन में थोड़ा-थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करते हुए चलिए और जब भी इकोनॉमी की कंडीशंस अच्छी होगी तो Nifty 50 में जो आपको तेजी देखने को मिलेगी, जो इन लेवल्स पे जब कम सिचुएटेड है मार्केट, जब कम लेवल्स में मार्केट है, तब आपने जो पैसा लगाया होगा उसमें आपको अच्छी रिटर्न्स यहाँ पर मिलेगी। टूल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप जाकर यूज कर सकते हैं और अपने सवाल इस चैट बॉट से पूछकर डिस्कस कर सकते हैं कि क्या आपको किसी स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। धन्यवाद दोस्तों।